बाद, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुगलों का राज वापस आ जाएगा, राम मंदिर, धारा 370, कश्मीर, इस तरह की बातें कोई माइने नहीं रखती, ये मुद्दे दिल्ली की जनता के लिए कोई माइने नहीं रखते, दिल्ली की जनता को ना तो बाला कोट एर स्वाइक से कोई लेना देना है, ना राम मंदिर से कोई मतलब है, ना कश्मीर की धारा 370 से उसे कोई लेना देना है, ना ही उसे देश के तूट जाने की कोई चिंता है, दिल्ली वाले बस अपने में मस्त रहना चाहते हैं, वो ये चाहते हैं, देश तूटे फूटे या ना तूटे कुछ भी होता रहे, मेरा जीवन आराम से चलना चाहिए दिल्ली की जनता अपने जीवन के संगर्ष में ही पूरी तरह से बिजी है, लिप्त है उसे बाकी के देश से कोई मतलब नहीं दिल्ली की जनता को बड़े राष्ट्रिय मुद्दों से कोई मतलब नहीं है वो उनसे प्रभावित नहीं होती दिल्ली का चुनाव स्थानिय मुद्दों पर ही लड़ा गया है और दिल्ली वालों को भी स्थानिय मुद्दे ही पसंद आए और जनता ने राष्ट्रिय मुद्दों और बीजेपी को नकार दिया जन्रता ने बता दिया कि ये बातें सोशल मीडिया पर लिखने के लिए बहुत अच्छी हैं, निउस चैनल्स पर देखने के लिए बढ़ी अच्छी हैं, अखबारों में पढ़ने के लिए ये बातें बढ़ी अच्छी हैं, जब हम किसी पार्टी में जाते हैं, तो ड्रिंक् बातें करने के लिए सारे मुद्दे बड़े अच्छे हैं। लेकिन जब हम वोट डालेंगे तो वोट इस चीज पर डालेंगे कि मुफ्त में कौन-कौन सी चीज कहां पर लगी हुई है। सोशल मीडिया पर ये सारे लोग एक्सपर्ट हैं ये सारे लोग तो अगली बार यही चाहेंगे कि चुनाव भी सोशल मीडिया पर ही हो जाये क्योंकि उसके लिए इन्हें पोलिंग बूद तक जाने की जरूत नहीं पड़ेगी इसलिए दिल्ली की जनता ने आज ये बता दिया कि वो सरफ अपने स्मार्ट फोन से चिपके रहते हैं वोट डालने नहीं जाएंगे बातें बड़ी बड़ी करते रहेंगे